स्टोरेज डिवाइसेस क्या होते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस कैसे डेटा स्टोर करते हैं, कितने टाइप के स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं, अच्छे स्टोरेज डिवाइसेस कौन से होंगे, महंगे कौन से होंगे, स्पीड स्टोरेज डिवाइसेस कौन से होंगे, ये सारी चीज़ें हम लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं। तो इस लेक्चर में हम समझ रहे होंगे कि आप उन स्टोरेज डिवाइसेस को कैसे Partitions में डिवाइड कर सकते हो, कैसे Drives में डिवाइड कर सकते हो, कैसे उसके मल्टीपल हिस्से बना सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस partition वाले लेक्चर को। Partition को क्रिएट करने के लिए हमें पता होना चाहिए Partitions होते क्या हैं। इस वक्त मेरे computer में एक स्टोरेज डिवाइस लगा है, तो मान लें हम यहाँ पे एसएसडी लिखते हैं, तो मेरे computer में एसएसडी लगा है और इसके हमने हिस्से बनाने। अब इसके हिस्से क्यों बनाए जाते हैं? हम इस स्टोरेज डिवाइस के इनसाइड ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना चाहते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि विंडो, विंडो 10, 11 और जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा वो आप इसके इनसाइड इंस्टॉल करना चाहते हो। अब जब ऑपरेटिंग सिस्टम आप इसके इनसाइड इंस्टॉल करते हो तो मान लो इसका जो साइज़ है वो फाइव हंड्रेड जी बी का है। तो आप इसमें जब ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करोगे तो ऑपरेटिंग सिस्टम पूरा जगह तो नहीं लेगा, जगह यहाँ पे बच जाता है। बाकी आप इसके इनसाइड फाइल्स क्रिएट करते हो, कुछ वीडियोस डाउनलोड करते हो, ऑडियो डाउनलोड करते हो, अपने सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो, फाइल्स क्रिएट करते हो और आप टाइम लगा के इसमें काम करते हो और काम करके आप उन फाइल्स को उसी सेम एसएसडी के इनसाइड या स्टोरेज डिवाइस के इनसाइड स्टोर करते हो जो पाँच सौ जी बी का आपको मिल रहा है, पर इसके इनसाइड यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम भी स्टोर हो रहा होता है। तो मान लें अगर कुछ इस तरह का आपको एसएसडी मिल रहा है और उस एसएसडी का आपको यहाँ पे एक सिंगल drive मिल रहा है कुछ इस टाइप का, और उस drive के नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव हंड्रेड जी बी और उस फाइव हंड्रेड जी बी के इनसाइड आप स्टोर करते हो ऑपरेटिंग सिस्टम को। ऑपरेटिंग सिस्टम मीन्स विंडो को आप इंस्टॉल करते हो, विंडो को आप यहाँ पे स्टोर करते हो, विंडो को एक्टिव करते हो और जैसे एक्टिव करोगे तो इसके इनसाइड विंडो आ जाएगी। अब इसके इनसाइड आप अपने जो फाइल्स होंगे वो फाइल्स भी आप इसके इनसाइड स्टोर करते हो। तो मान लो आपने वीडियो डाउनलोड कर ली, वो भी इसके अंदर आ गए, ऑडियो वगैरह। तो आपने टाइम लगा के खुद के जो डॉक्यूमेंटेशन काम है वो भी कर लिए इसके इनसाइड। तो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम भी स्टोर है और आपके जो फाइल्स है वो भी स्टोर है, आपकी सॉफ्टवेयर वगैरह भी इसमें स्टोर है, आपका डेटा भी इसमें स्टोर है। इन फ्यूचर अगर आपके computer में कोई भी वायरस आ जाता है तो वायरस डायरेक्ट आपका स्टोरेज डिवाइस पे अटैक करता है और अटैक करने के लिए वहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम करप्ट हो जाता है। तो अगर आपने इसमें Partition बनाए थे तो आपका डेटा बच सकता है, नहीं बनाए थे तो आपका डेटा भी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ लॉस हो जाएगा, चाहे जितने भी साल का आपका डेटा होगा वो सारा इसके इनसाइड लॉस हो जाएगा। तो इसके लिए हम फिर करते क्या है, मान लो मेरे पास यहाँ पे पाँच सौ जी बी का एस एस डी पड़ा है या स्टोरेज डिवाइस पड़ा है, तो मैं इसके Partitions बनाता हूँ। विंडो करते वक्त, ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते वक्त partition के लिए मैं कहूँगा कि दो सौ पचास जी बी यहाँ पे एक drive बनाया जाए, तो दो सौ पचास जी बी का एक drive बनाया जाएगा और मैं कहूँगा कि दो सौ पचास जी बी का एक और drive बनाया जाए। तो मैंने अपना यहाँ पे जो स्टोरेज डिवाइस है इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया, हाफ हाफ कर लिया। तो मैंने यहाँ पे अपना जो स्टोरेज डिवाइस है वो हाफ हाफ कर लिया, दो सौ पचास जी बी अलग कर लिया, दो सौ पचास जी बी अलग कर लिया। अब मुझे जब ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना हो तो मैं ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करूंगा इस वाले drive के इनसाइड, इस दो सौ पचास जी बी के इनसाइड। बाकी ये दो सौ पचास जी बी मेरे पास रह जाएगा और इसमें मैं अपना जो डेटा होगा, जो फाइल्स होंगे वो मैं इसके इनसाइड यहाँ पे स्टोर कर रहा हूँ। अब इन फ्यूचर अगर वायरस आ जाता है तो वायरस पर अटैक करेगा यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर, तो ऑपरेटिंग सिस्टम अगर करप्ट होगा तो ये दो सौ जी बी के इनसाइड जितना भी डेटा होगा वो सारा करप्ट हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये वाला हिस्सा आपका secure रहता है। हाँ, कुछ खतरनाक वायरसेस होते हैं वो इस साइड को भी यहाँ पे करप्ट कर लेता है, पर फिर भी मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम अगर करप्ट हो जाता है फिर भी आपका यहाँ पे जो बाकी Drives होंगे वो secure रहते हैं। तो फिर आपको अगर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना होता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉलेशन के वक्त आपसे क्वेश्चन किया जा सकता कि क्या आप यहाँ पे जो ये वाला drive है जिसका नाम होगा सी drive, तो सी drive को आप क्या फॉर्मेट करना चाहते हो। तो जाहिर बात है इसके इनसाइड पहले से एक ऑपरेटिंग सिस्टम था, वो ऑपरेटिंग सिस्टम करप्ट हो गया, हम इसके इनसाइड नया ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉलेशन करते वक्त सबसे पहले इसे करेंगे फॉर्मेट, फिर उसके इनसाइड हम ऑपरेटिंग सिस्टम नया रिफ्रेश इंस्टॉल कर लेंगे। अब दूसरा जो दो सौ पचास जी बी का हमारे पास drive होगा या disc होगा तो उसके इनसाइड भी हम यहाँ पे डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर हमसे क्वेश्चन किया जाए कि आप इसको फॉर्मेट करना चाहते हो, तो ज़ाहिर बात इसमें हमारा डेटा होता है तो हम अपने डेटा को फॉर्मेट नहीं करना चाहेंगे, तो हम इसे रहने देंगे। अगर आप इसे रहने दोगे तो ज़ाहिर बात है आपका जो भी ओल्ड डेटा होगा इस वाले ऑपरेटिंग सिस्टम के इनसाइड जो भी ओल्ड डेटा था वो आपको यहाँ पे इस drive के इनसाइड वापस सेम मिल जाएंगे अगर आप इसे फॉर्मेट नहीं करते। फॉर्मेट कर लिया तो ज़ाहिर बात है ये drive भी चला गया, ये drive भी चला गया और आपका डेटा ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ चला गया। फिर आपको वापस नया ऑपरेटिंग सिस्टम और अपना जो डेटा है वो नए सिरे से वापस लिखना होगा, डाउनलोड करना होगा या तो बनाना होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे समझ आ चुका होगा partition हम क्यों बनाते हैं। Partition को अलग अलग लेटर्स दिए जाते हैं, जैसे कि ए से लेकर जेड तक हमारे पास लेटर होते हैं और इन लेटर्स के बीच में हम किसी भी लेटर को चूज करके अपना कोई भी disc बना सकते हैं या partition बना सकते हैं। पर जब आप ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने जाते हैं तो जाहिर बात है सबसे पहला drive जो आपको मिल जाता है वो सी के नाम से, और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सी वाला जो drive है वो सबसे ज़्यादा मशहूर है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सी drive, बाकी आप कोई भी लेटर चूज कर सकते हो, लेटर चेंज कर सकते हो। तो मान लो अगर आपके computer के इनसाइड सिर्फ एक drive है, क्या उसके मल्टीपल Partitions बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हो। और अगर दो Drives है, आप चाहते हो मुझे यहाँ पे एक और drive बनाना है और इसमें अपना डेटा रख के मुझे प्रोटेक्ट करना है, तो आप यहाँ पे एक और drive बना के उसे प्रोटेक्ट कर सकते हो, उस पर पासवर्ड लगा सकते हो, इवन उसे हाइड भी कर सकते हो। तो समझते हैं कैसे drive बनाए जाते हैं, कैसे डिलीट किए जाते हैं, कैसे हाइड किया जाता है, कैसे इनका नाम चेंज किया जा सकता है और कैसे इन पे पासवर्ड लगाया जा सकता। तो बढ़ते हैं अपने computer की तरफ। तो यहाँ पे दिस पीसी और माई computer का आइकन होगा, नहीं है तो विंडो ई प्रेस कर लो। विंडो ई की जब प्रेस करोगे तो आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा, होम पे आप मौजूद होंगे। अपने यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ से चूज करना है दिस पीसी को। दिस पीसी पे जैसे आप क्लिक करोगे तो इसके साइड आपको आपके Partitions दिख रहे होते हैं, तो आपके कम हो सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस वक्त चार Partitions बनाए हैं और आप partition के नाम खुद ही अपने हिसाब से रख भी सकते हो। नीचे आपको साइजेस भी बताए जा रहे हैं कि इस वक्त आपके जो Partitions है वो कितना कितना यहाँ पे साइज ले रहा है। अब इसमें अगर आपको पता करना है कि कौन से partition के इनसाइड, कौन से drive के इनसाइड विंडो और ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, उस partition के ऊपर आपको सिंपल यहाँ पे ये लोगो मिल जाती है। ये लोगो बता रहा होता है कि इस partition के इनसाइड आपका ऑपरेटिंग सिस्टम भी स्टोर है। बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम के इनसाइड आपका डेस्कटॉप भी आ जाता है, तो याद रख लो ये सी drive में आपका ये डेस्कटॉप भी होता है, ये डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम का ही हिस्सा है। तो डेस्कटॉप के ऊपर अगर आप अपना डेटा रखते हो, फिर बता रहा हूँ ये तीन Drives फिर भी यहाँ पे secure रहेंगे। अगर ये करप्ट हो गया तो इसके साथ आपका यहाँ पे जितना भी डेटा होगा, जो भी डेटा आपने यहाँ पे रखा होगा वो डेटा भी करप्ट हो जाता है। इसलिए बेस्ट प्रैक्टिस यही रहती है कि आपका जो डेटा डेस्कटॉप के ऊपर है वो डेटा मूव कर लो आपके सेकंड drive में। आपके computer में जो भी drive होगा आप उस drive में अपना जो डेटा है सी drive के अलावा उनमें अपना डेटा रख सकते हो। इन फ्यूचर अगर सी drive करप्ट हुआ तो डेस्कटॉप भी उसके साथ चला जाएगा, डेस्कटॉप में जो आपका डेटा होगा वो भी चला जाएगा। फिर आप कहोगे कि मैंने यहाँ पे इस drive को फॉर्मेट नहीं किया फिर भी मेरा डेटा गायब क्यों हुआ? क्योंकि इस drive का हिस्सा डेस्कटॉप नहीं है। डेस्कटॉप किस drive का हिस्सा है? सी drive का, जहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है। अब partition कैसे बनाया जाता, तो मैंने यहाँ पे चार drive कैसे बनाया है उसके लिए हमने दिस पीसी पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आप शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक कर लो। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको ढूंढना होगा मैनेज नाम का, आपने इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा और इस इंटरफेस के इनसाइड आपको यहाँ पे स्टोरेज मिल रहा होगा और इसके इनसाइड आपको disc मैनेजमेंट। तो आप स्टोरेज को कुछ इस तरह से कोलैप्स और एक्सपेंड कर सकते हो और आपने disc मैनेजमेंट पे क्लिक करना होता है। disc मैनेजमेंट पे जैसे ही क्लिक करोगे, मैं इसे फुल स्क्रीन करूंगा। disc मैनेजमेंट पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे drive दिखाए जाएंगे कि आपके computer के इनसाइड आपने कितने स्टोरेज डिवाइसेस लगाए हैं। तो मैंने यहाँ पे अपने computer में दो स्टोरेज डिवाइसेस लगाए, एक disc जीरो नाम से आ रहा है और दूसरा disc वन नाम से आ रहा है। और यहाँ पे इनका जो कैपेसिटी है वो भी मुझे बताया जा रहा कि कितने कितने जीबी के आपके यहाँ पे disc आ रहा है। अब पहला जो disc है जो कि disc जीरो कहलाता तो उसमें कितने partition बने हैं वो मुझे यहाँ पे बताया जा रहा। अब जो दूसरा disc है जो कि disc वन के नाम से आ रहा है उसमें हमने कितने partition बनाए वो भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे छोटे छोटे partition बैकअप के लिए ये खुद रख रहा है, जैसे कि कैशे मेमोरी के लिए, रजिस्ट्री मेमोरी के लिए। तो ये कुछ बैकअप्स और कुछ partition ये खुद से बना रहा होता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। हमने यहाँ पे सी drive को साइज दिया है पाँच सौ चालीस जी बी का ऑलमोस्ट, और एक जी drive यहाँ पे आ रहा है उसे हमने साइज दिया है तीन सौ नब्बे जी बी का। अब एक और चीज़ आपने यहाँ पे चूज करना होता है और डिसाइड करना होता है कि आपके पास यहाँ पे जो drives है इनमें से कौन सा drive आपका टारगेट है जिससे आपने मज़ीद एक partition निकालना है। जैसे मेरे सामने यहाँ पे स्टडी वाला जो drive है ये मेरा टारगेट होगा और इससे मुझे मज़ीद Partitions निकालने हैं। तो दो सौ बयानवे जी बी इसका साइज़ आ रहा है, तो मुझे इससे सौ जी बी का यहाँ पे अलग सा partition चाहिए होगा। तो हम यहाँ पे आ जाएंगे वापस disc मैनेजमेंट की तरफ और यहाँ पे स्टडी वाला जो partition है इस पे आपको राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक जैसे ही करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा श्रिंक वॉल्यूम, और इसका अपोजिट बिल्कुल होता है यहाँ पे एक्सटेंड वॉल्यूम। एक्सटेंड वॉल्यूम मतलब इससे जो भी आप partition निकालोगे वो वापस इसमें शामिल करने के लिए एक्सटेंड वॉल्यूम का यूज कर सकते हो। फिलहाल हम राइट क्लिक करेंगे, श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे और आपके सामने ये थोड़ा सा प्रोसेस करके एक मेन्यू लेके आ जाएगा कि आपको जो भी यहाँ पे साइज चाहिए होगा वो आपको किस चीज़ में बताना है, एमबी में। तो यहाँ पे जो भी साइज होगा वो एमबी में बताना है। जैसे मुझे सौ जीबी का यहाँ पे जगह चाहिए तो हम यहाँ पे सौ मल्टीप्लाई बाई वन थाउजेंड के साथ तो यहाँ पे इक्वल करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे वन लाख आ जाएगा। इसी तरह आप यहाँ पे कैलकुलेशन ये भी कर सकते हो कि एक हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे कैलकुलेशन करना है, तो एक हज़ार चौबीस एक जीबी में होता है, मुझे सौ जीबी चाहिए तो आप मल्टीप्लाई बाई सौ इक्वल, तो यहाँ पे आपके सामने नंबर आ जाएगा एक लाख चौबीस हज़ार। फिलहाल मैं यहाँ पे इसे जो नंबर देना चाहूँगा वो एक लाख देना चाहूँगा। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं एक लाख और मैंने यहाँ पे एक लाख टाइप कर लिया। श्रिंक पे क्लिक करेंगे। श्रिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ देर में यहाँ पे एक नया partition बन जाएगा। अब यहाँ पे जो partition हमारे सामने बन चुका है, यहाँ पे हमें कहा जा रहा अनअलोकेटेड और यहाँ पे एक ब्लैक। अब इसका जो यहाँ पे लेबल है वो हमें ब्लैक मिल रहा है और अनअलोकेटेड मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर देखते हैं हमें ये partition अभी तक नहीं मिला। अब computer को यहाँ पे एक दफ़ा रिफ्रेश भी कर सकते हैं, तो यहाँ से computer को रिफ्रेश कर लो। रिफ्रेश करने के बाद गौर करोगे इससे यहाँ पे साइज सौ जी बी का निकाला गया, पर हमें वो नेक्स्ट partition यहाँ पे नहीं मिला। तो आप वापस यहाँ पे आ जाए। आने के बाद ये वाला जो drive है जो अभी तक एक्टिव नहीं है, ये फॉर्मेट का वेट कर रहा है कि मुझे एक दफ़ा फॉर्मेट कर लो, उसके बाद मैं एक्टिव हो जाऊंगा। तो आप इस पर राइट क्लिक कर लो, न्यू सिंपल वॉल्यूम पे आप क्लिक करोगे और अपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से आप अपने हिसाब से कोई भी लेटर चूज कर सकते हो और फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसके बाद फिनिश। और यहाँ पे इसका नाम भी आ जाएगा, लेटर भी आ जाएगा और आपको ये drive ये ओपन करके दे देता है आफ्टर फॉर्मेटिंग। हमें यहाँ पे इसे अगर क्लोज कर लो और यहाँ पे वापस आके अगर देखेंगे तो हमें ये drive यहाँ पे मिल रहा होगा। तो स्टार्ट में ये drive आ चुका है, क्यों इसका यहाँ पे जो लेटर है वो वन है और यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में आपका जो डेटा है वो तरतीब ले रहा है। तो जो चीज़ें ए के करीब होंगे वो स्टार्ट में आएंगे, जो चीज़ें जेड के करीब में होंगे वो लास्ट में आएंगे। तो ए स्टार्ट में आ रहा है, फिर बी होगा, फिर सी होगा, तो बी नहीं है तो सी फिर आ रहा है, फिर उसके बाद ई आ रहा है, इसी तरह आगे के लेटर्स। तो कुछ इस तरह से आप partition बना सकते हो। जिस टाइप का आप इसमें डेटा रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप इसका नाम रख सकते हो। तो आप राइट क्लिक कर सकते हैं, शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ऑप्शन होगा रिनेम और इसका शॉर्टकट की होती है एफ टू, आप एफ टू की भी प्रेस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसका नाम मान ले रख लेता हूँ सॉफ्टवेयर, कि इसके इनसाइड में सॉफ्टवेयर रखने जा रहा हूँ तो इसका नाम मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर रखूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक कर लिया, कुछ देर में यहाँ पे इसका नाम चेंज होकर सॉफ्टवेयर आ रहा होगा। बाकी अगर आप इस drive को हाइड करना चाहते हो तो हाइड भी कर सकते हो। कैसे हाइड करेंगे, राइट क्लिक कर लो, मैनेज पे चले जाना है। मैनेज पे जाने के बाद यहाँ पे अपना जो drive है, जैसे कि ये वाला drive, इस पे राइट क्लिक कर लो और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा change drive letter and path, आप इस पे क्लिक करोगे। ऑप्शन का नाम क्या होगा, change drive letter and path, आप इस पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होगा, मल्टीपल ऑप्शन है, तो इसमें हमने रिमूव पे क्लिक करना है। तो मैं राइट क्लिक करूंगा, change drive letter and path और रिमूव पे क्लिक करेंगे, येस पे क्लिक करेंगे तो इसका लेटर यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। अब अगर इसका लेटर रिमूव होगा तो जाहिर बात है ये भी यहाँ से गायब हो जाएगा और अब इस वक्त वो drive आपको नहीं मिल रहा, वो हिडन और हाइड हो चुका है। अब वापस उसे लाने के लिए सेम लोकेशन पे आप चले जाए, राइट क्लिक कर लें और change drive letter and paths पे आपने क्लिक करना होगा, एड पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे इसे कोई भी लेटर चूज के दे देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे आर दे देता हूँ, ओके पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे ये drive एक दफा फिर एक्टिव हो जाएगा। तो आप इसमें डेटा रख के इस तरह इसे हाइड भी कर सकते हो। अब अगर ये drive आपको डिलीट करना है तो आप राइट क्लिक कर लो और ऑप्शन आपके पास होगा डिलीट वॉल्यूम, आप डिलीट पे क्लिक कर लो, येस पे क्लिक कर लो तो ये partition यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। अब वही सेम आपके सामने इंटरफेस आ चुका है जो लास्ट टाइम आपने देखा, अनअलोकेटेड आ रहा है। तो इस वक्त वेट कर रहा है कि मुझे अपना जो पेरेंट है वो एक्सटेंड करके ले ले। अब ये वाला जो drive है वो वेट कर रहा है कि ये अपने आप में मुझे शामिल कर ले, तो इसके लिए आपने इस drive पे वापस राइट क्लिक करना होगा। तो आप इसे कहोगे कि भाई आप अपना जो यहाँ पे स्टोरेज है, कैपेसिटी है, वो खुद में शामिल कर लो वापस। तो इसके लिए हम इस पे राइट क्लिक कर रहे हैं। राइट क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ रहा होगा, ऑप्शन का नाम क्या होगा, एक्सटेंड वॉल्यूम। तो आप राइट क्लिक करके एक्सटेंड वॉल्यूम पे क्लिक कर लो, नेक्स्ट पे क्लिक कर लो और फिनिश पे क्लिक कर लो। तो ये वाला drive यहाँ पे खत्म होके ये इसमें वापस शामिल हो जाएगा और इसका जो साइज है वो वापस आपको दो सौ बयानवे जीबी का और गीगा बाइट का मिल रहा होगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने computer के इनसाइड drive बना सकते हो, drive हाइड कर सकते हो, नेम चेंज कर सकते हो और इवन आप उसे रिमूव कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, उसके मल्टीपल Partitions बना सकते हो। अब यहाँ पे मुझे एक छोटा सा partition बनाना है क्योंकि मुझे पासवर्ड भी लगाना है। तो श्रिंक वॉल्यूम पे हमें क्लिक करना था। वॉल्यूम पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे दस हज़ार कहूँगा, दस हज़ार मीन्स टेन जी बी। तो हम श्रिंक पे क्लिक करेंगे तो दस जी बी का हमें यहाँ पे एक partition मिल रहा होगा। हम राइट क्लिक करेंगे, न्यू वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे और इसे लेटर देंगे क्योंकि इस तरह ये आएगा नहीं। तो हम यहाँ पे कोई भी लेटर इसके लिए चूज़ करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, फिर नेक्स्ट, फिर फिनिश पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने ये drive एक दफ़ा फिर आ जाएगा। अब इस drive पे मुझे पासवर्ड लगाना है, इसे पासवर्ड प्रोटेक्टेड करना है। पासवर्ड लगाने के लिए आप राइट क्लिक कर लो। राइट क्लिक करने के बाद शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने आ रहा होगा turn on BitLocker. BitLocker एक फीचर होता है, आपको Windows की तरफ से मिल रहा होता है, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से मिल रहा होता है ऑपरेटिंग सिस्टम Windows में। तो आप इसके थ्रू इस पर पासवर्ड लगा सकते हो और ये सेम फीचर आपको control panel के इनसाइड भी मिलता है। तो हम यहाँ पे control panel की तरफ जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थ्री फिंगर का टैब और यहाँ पे लिखूंगा control panel और यहाँ पे आके हमने ढूंढना है, हमने BitLocker ढूंढना है। तो मैं यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ BitLocker. BitLocker भैया ये रहा BitLocker drive encryption, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे turn on BitLocker C drive के लिए नहीं, सी drive को क्यों प्रोटेक्ट करना है, हमें यहाँ पे जो प्रोटेक्ट करना है वो ये वाला drive है आर नाम का। तो आप इस पर क्लिक कर लो। आप यहाँ से इसे कोलैप्स और एक्सपेंड कर सकते हो और टर्न ऑन BitLocker पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो BitLocker है वो स्टार्ट हो रहा है, थोड़ा सा आपने वेट करना है, ये स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे दो टाइप का आपको encryption मिल रहा होता है और प्रोटेक्शन मिल रहा होता है, एक अनलॉक करना पासवर्ड के थ्रू और दूसरा स्मार्ट कार्ड के थ्रू। फिलहाल हम यहाँ पे पासवर्ड के साथ जा रहे होंगे तो मैं यहाँ पे पासवर्ड का चेक लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पे इसे पासवर्ड दे देता हूँ। तो मैं पासवर्ड में यहाँ पे नसीब खान नसीब खान दो दफ़ा टाइप कर चुका हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद password you enter don't match, तो शायद मैंने यहाँ पे बड़ी बी सी यूज़ कर ली, हम यहाँ पे वापस छोटी बी सी यूज़ करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पासवर्ड क्रिएट हो चुका है। नेक्स्ट आपको बताया जा रहा है कि कैसे आप रिकवर कर सकते हो अपनी की को। ये रिकवरी की दे रहा है। अगर आप पासवर्ड भूल जाते हो तो इस रिकवरी की के थ्रू भी आप पासवर्ड को अनलॉक कर सकते हो, पासवर्ड ओपन कर सकते हो। तो अपने computer में यूएसबी लगा लो और यूएसबी लगा के ये वाली जो रिकवरी की है ये अपने साथ कॉपी पेस्ट कर लो यूएसबी में रखो। तो जब भी आप BitLocker का पासवर्ड भूल जाओगे तो ये वाली रिकवरी की आपका हेल्प करेगा इसे अनलॉक करने में। फिलहाल हम यहाँ पे चूज़ कर रहे होंगे save to a file. Save to a file क्यों चूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि यूएसबी फिलहाल मैं नहीं लगा रहा। सेव टू अ फाइल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद किसी भी एक लोकेशन पे हम इसे सेव करेंगे। तो मैं डेस्कटॉप, डेस्कटॉप नहीं, हम यहाँ पे इसे दे रहे होंगे डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स वाले लोकेशन पे मैं यहाँ पे इस रिकवरी की को यहाँ पे सेव कर रहा हूँ। तो हम यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे और सेव पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रहे होंगे। इन दो ऑप्शन को आप पढ़ लो अपने हिसाब से, जो भी ऑप्शन आपको चेक करना है आप चेक कर लो। इस वक्त हमें कहा जा रहा है कि best for new PCs and drives, तो मैं इसी ऑप्शन के साथ यहाँ पे जा रहा हूँ और मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और इसके बाद फिर हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और स्टार्ट इंक्रिप्टिंग पे हमने क्लिक करना है। तो ये यहाँ पे हमारा जो drive है वो इंक्रिप्ट कर लेगा। तो अब इस drive पे यहाँ पे देखोगे तो इसके सामने यहाँ पे लॉक आ रहा होगा। एक दफ़ा अपने computer को रिस्टार्ट कर लो तो ये drive आपको लॉक मिलेगा। ये कुछ देर का यहाँ पे गैप चाह रहा होता है कि आप कुछ देर का गैप जैसे ही दोगे यहाँ पे अपना जो computer है या computer को रिस्टार्ट करोगे तो ये लॉक हो जाएगा। फिर अनलॉक करने के लिए वापस आपको पासवर्ड देना होता है। अब मान लें आपको ये drive के ऊपर ये BitLocker नहीं चाहिए, इसे वापस डिसेबल करना है। तो डिसेबल करने के लिए हमें वापस कहाँ पे जाना होगा, हमें जाना था, अ, control panel की तरफ। तो मैं यहाँ पे control panel वापस और एंटर कर लेंगे, control panel ओपन हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ पे control panel आपके सामने ओपन हुआ, BitLocker पे आपने वापस क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपने जिस drive पे पासवर्ड लगाया है उस drive की तरफ आपने जाना होगा और यहाँ पे आपको वापस ढेर सारे ऑप्शंस मिल रहे होंगे। और यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन होगा रिमूव पासवर्ड का और दूसरा ऑप्शन आ रहा होगा टर्न ऑफ BitLocker. तो हम टर्न ऑफ BitLocker पे क्लिक करेंगे। टर्न ऑफ BitLocker पे हमने वापस क्लिक कर लिया। अब क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ये वेट कर लेगा और जो BitLocker है वो हमारे यहाँ पे क्लोज हो चुका है। फिर बता रहा हूँ ये सारा जल्दी क्लोज नहीं होता, पर हाँ यहाँ पे इस वक्त मैं एक्टिव computer में काम कर रहा हूँ, कोई रिस्टार्ट कोई शटडाउन वगैरह नहीं हुआ है, तो इसलिए ये डायरेक्ट यहाँ पे टर्न ऑफ हो चुका है। और अगर ये यहाँ पे लॉक हो जाए और कोई और इसे टर्न ऑफ करना चाहेगा तो नहीं कर सकता। ये one of the best security होती है, आप अपने Partitions को दे सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप अपने Partitions को प्रोटेक्ट भी कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको Partitions टोटल समझ आ चुका होगा और कैसे Partitions बनाने हैं, कैसे डिलीट करना है, कैसे रिनेम करना है, हाइड करना है, तो कैसे आप इसे प्रोटेक्ट कर सकते हो।